श्री सदगुरु महाराज की जय। पूज्यपाद महर्षि संतसेवी परमहंस जी महाराज का प्रवचन, वेद का गर्जन के सामने सब शास्त्र फीके पड़ जाते हैं। आदरणीय सज्जन वृंद तथा आदरणीय माताओं एवं भक्तिमती बहनों, किसी सुभाषितकार ने कहा है, तावत गर्जन्ति शास्त्राणि जम्बुका विपिने यथा, न गर्जति महाशक्ति यावत वेदांत केसरी। अर्थात जंगल में, वन में सियार आदि वन, वन्य पशु तब तक ही आवाज करते हैं जब तक सिंह का गर्जन नहीं होता है। सिंह के गर्जन के सामने सभी पशु मूक हो जाते हैं। उसी तरह जब तक वेदांत ज्ञान सामने नहीं आता है तब तक अन्य ग्रंथ शास्त्र अपनी अपनी बातें कहते हैं। वेदांत ज्ञान के सम्मुख अन्य सारे ज्ञान गौण पड़ जाते हैं, मौन हो जाते हैं। वेदांत ज्ञान क्या है? वेद और अंत, ये दो शब्द हैं। वेद कहते हैं ज्ञान को, जहां ज्ञान का अंत हो जाता है वह है वेदांत ज्ञान। ज्ञान का अंत कहाँ होता है? अनुभव ज्ञान में, प्रत्यक्ष ज्ञान में, अपरोक्ष ज्ञान में, प्रत्यक्ष अनुभूति में ज्ञान की परिसमाप्ति होती है। पहले श्रवण ज्ञान, फिर मनन ज्ञान, तत्पश्चात निधिध्यासन ज्ञान और अंत में अनुभव ज्ञान होता है। उस अनुभव ज्ञान को प्राप्त करके काकभुशुंडी गरुड़ जी से कहते हैं, निज अनुभव अब कहूँ खगेशा, बिनु हरि भजन न जाहि कलेशा। अर्थात जब तक ईश्वर का भजन नहीं करोगे तब तक क्लेश निःशेष नहीं होंगे, इसलिए ईश्वर का भजन करो। अनु और भव, इन दो शब्दों के योग से अनुभव शब्द बना है। अनु का अर्थ होता है पीछे और भव का अर्थ होता है होना। जो ज्ञान सबसे पीछे होता है, जिसके बाद और कोई ज्ञान बाकी नहीं रह जाता, वह अनुभव ज्ञान कहलाता है। अगर कुछ ज्ञान बाकी रह गया तो वह अनुभव ज्ञान नहीं कहा जाएगा। हरि भजन करते करते अनुभव ज्ञान होता है, उसी से शाश्वत सुख सुख और शांति की प्राप्ति होती है। प्रश्न होता है कि हरि भजन कैसे किया जाए? इसके उत्तर में गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज कहते हैं, तीन अवस्था तजहु भजहु भगवंत, वे प्रभु कैसे हैं? तो कहा, मन क्रम वचन अगोचर व्यापक व्याप्य अनंत। गुरु नानक देव जी महाराज कहते हैं, ऐसी सेवक सेवा करे जिसका जीव तिसु आगद धरे। गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज ने रामचरित मानस में लिखा है, सरिता जल जल निधि मह जाई, होई अचल जिमि जीव हरि पाई। जिस तरह सरिता का जल समुद्र में जाकर स्थिर हो जाता है, उसी तरह जब जीव पीव से मिलकर एक हो जाता है तो अस्थिरता आ जाती है, आवागमन का चक्र मिट जाता है। सरिता का जल समुद्र में जाकर मिलता है। सरिता में जल आया कहाँ से? समुद्र से वाष्प उठता है, वह वाष्प बादल का रूप धारण करता है, बादल से वर्षा होती है। वृष्टि कितनी ही ऊंचाई पर क्यों न हो, लेकिन वह जल वहाँ पर ठहरता नहीं। जितनी अधिक ऊंचाई पर वर्षा होती है, उतनी ही अधिक तेज़ी से वह जल नीचे की ओर भागता है। मान लीजिए पहाड़ की चोटी पर वर्षा हो गई, वहाँ से वह जल नीचे की ओर प्रवाहित होता है, किसी नाले में चला जाता है, नाले का जल नदी की ओर भागता है, नदी का जल गंगा जी की धारा में जाकर मिलता है और गंगा जी बंगाल की खाड़ी समुद्र में मिल जाती है। जब पहाड़ की चोटी पर पानी गिरा तो अस्थिर नहीं रहा, चलता रहा। नाले से आकर भी, नदी में जाकर भी चलता रहा। गंगा जी में भी आकर चैन नहीं मिला, चलता रहा। जब वह जल समुद्र में आ गया, तब उसमें अस्थिरता आ गई। मतलब यह कि जहाँ से पृथकता हुई थी, वहाँ आ जाने पर अस्थिरता आ गई। उसी तरह यह जीव परम पिता परमात्मा से पृथक होकर पिंड में आया है, यह पुनः वहाँ जाकर उससे मिल जाए तो अस्थिरता आ जाएगी। अस्थिरता आ गई तो शांति मिल गई, शांति मिल गई तो सुख मिल गया। जब तक यह जीव उस पीब से मिल नहीं जाता, तब तक चौरासी लाख योनियों में चलकर चक्कर काटता रहेगा। इसके विपरीत कोई पानी पहाड़ पर से नीचे उतरा, एक गड्ढे में चला गया। शहर के किनारे वह गड्ढा पड़ता है। वहां शहर के किनारे नगर पालिका की रंग बिरंगी बिजली की रोशनी पड़ने लगी। रंग बिरंगे प्रकाश से पानी में चकमकी आ गई। वह पानी समझने लगा, जब से गड्ढे में आया हूं तब से ही यह चकमकी आई है, अतः यहीं पर रह जाऊं, और वह वहीं रह जाता है। परिणाम क्या होता है? समय पाकर वर्षा का समय समाप्त होता है, पानी घटना शुरू होता है, वह सूखने लग जाता है और उसमें कीड़े पड़ने लग जाते हैं, मिट्टी सड़ने लग जाती है, दुर्गंध आ जाती है, इसको कोई पूछने वाला नहीं रह जाता। इसी भांति यह जीव प्रभु से बिछड़ कर, प्रभु से बिछुड़ कर इस अस्थूल शरीर और अस्थूल संसार में आ गया। तब से इसको पंच विषयों की चकमकी मिली। दुनिया की आकर्षक दिखावट भूल भुलैया में पड़कर उससे सम्मोहित होकर मन में सोचा, ऐसी मौज और कहाँ है। परिणाम स्वरूप वह इस शरीर और संसार रूपी कारागार में कैदी बनकर दैहिक, दैविक और भौतिक तापों से संतप्त होकर रहता है और विविध भांति के दुखों के थपेरे खाता हुआ रोता है, चिल्लाता है, आकुल व्याकुल होता है। इनसे छूटने का कोई उपाय सूझता नहीं, कोई मार्ग दिखता नहीं। करुणा करुणालय संत जन कहते हैं कि अपने को इस कारागार से, अंधकूप संसार से निकालकर प्रभु से मिलाओ। इसके लिए कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं, अपने शरीर के अंदर ही अंदर चलो। गुरु नानक देव जी महाराज फरमाते हैं, सब कुछ घर में है, बाहर टटोलने की जरूरत नहीं। जिन्होंने बाह्य जगत में प्रभु को पाने की खोज की, वह भ्रम में, माया में भूला रह गया। लेकिन जिन पर गुरु कृपा हुई, अंत साधना की, उनको अपने अंतर में प्रभु की प्राप्ति हुई, फिर तो उनका अंतर बाह्य सुखी हो गया। प्रभु प्राप्ति पथ पर अग्रसर होने वाले पथिक को अपने अंदर में ज्योति और नाद रूपी अमृत की वर्षा होती है, जिनको प्राप्त कर सूरत दिन रात परम प्रभु परमात्मा के संग में आनंद विनोद करती रहती है। जिस प्रकार जल की लहर जल में मिलकर एक हो जाती है, उसी प्रकार आत्म ज्योति परमात्म ज्योति में मिलकर एक हो जाती है। भ्रम का कपाट छिन्न भिन्न हो जाता है और वह जीव पुनः बंधन में नहीं पड़ता।
सब किछु घर मही बाहरी नाही, बाहरी टोले सो भरमी भुलाही। गुर परसादी जीनी अंतरी पाइया, सो अंतरी बाहरी सुहेला जीव। झिमी झिमी बरसे अमृत धारा, मनु पीवै सुनी शब्द विचारा। अनद विनोद करे दिन राती, सदा सदा हरि केला जीव। जन्म जन्म का बिछुरिया मिलिया, साध क्रिया ते सुका हरिया। सुमति पाए नामु धियाए, गुरुमुखी होए मेला जीव। जल तरंग जीव जल ही समाया, तियु ज्योति संगी ज्योति मिलाया। कहु नानक भ्रम कटे किवारा, बहुरी न होये जाउला जीव। जल और जल तरंग दो नहीं, तत्व रूप में दोनों एक ही है। उसी भांति जीव और पीव तत्व रूप में दोनों एक ही हैं। गोस्वामी जी के शब्दों में हम कह सकेंगे, गिरा अर्थ जल बिचिसम कहियत भिन्न न भिन्न। गिरा शब्द, गिरा अर्थात शब्द, शब्द और उसका अर्थ मात्र कथन के लिए दो हैं, लेकिन दो नहीं, अद्वय हैं। मान लीजिए एक शब्द जल, जिसका अर्थ होता है पानी। आप जल कहे अथवा पानी कहने के लिए दो शब्द हुए, परंतु तत्व रूप में एक ही है। इसी प्रकार जल और उसकी लहर कहने के लिए भिन्न भिन्न है, लेकिन अभिन्न है। सीता और राम शब्द व्यवहार के लिए पृथक पृथक है, वस्तुतः दोनों में अपृथकत्व है। ठीक इसी समय न्याय से जीव और पीव की भिन्नता और अभिन्नता समझनी चाहिए। सूफी कवि मौलाना रूम ने बड़े जोरदार शब्दों में कहा है, खुदा जुदा की एक सूरत नुक्ता भेद बताता है, नुक्ता ऊपर नुक्ता नीचे नुक्ता आता जाता है, नुक्ते के हेर फेर से तुमसे जुदा हुआ, नुक्ता जो धरा सर पर खुद ही खुदा हुआ। फारसी भाषा की लिपि में खुदा और जुदा शब्द लिखने में मात्र एक बिंदु का अंतर रहता है, अर्थात फारसी में जिसके पेट में बिंदा रहता है और खे के ऊपर में संत कबीर साहब कहते हैं, सूरत फंसी संसार में ताते परिगा दूर, सूरत बांधी सुअस्थिर करो आठों पहर हुजूर। हमारी सूरत चेतन वृत्ति संसार में फैली हुई है, इसका पूर्ण सिमटाव होने से इसकी उधर गति हो, होगी।
स्थूल सूक्ष्मादि आवरणों का भेदन होगा। त्रयपट, अंधकार, प्रकाश और शब्द को पार करने पर द्वैत बुद्धि मिट जाएगी, तब क्या होगा? परम पूज्य गुरुदेव की वाणी में हम कह सकेंगे, हम में तुम में भेद बुद्धि को जो सकते हैं मिटा, वह तुम ही तुम वही में ही प्रश्न पुनि रहते नहीं। इसलिए हम लोगों को संत सदगुरु से ईश्वर भक्ति की सही विधि जानकर मनोयोग पूर्वक नित्य अभ्यास करना चाहिए। इसके लिए संयम बतलाए गए हैं। झूठ, चोरी, नशा, हिंसा और व्यभिचार, इन पंच पापों से हम विरक्त रहें, प्रभु चरण में अनुरक्त रहें, नित्य सत्संग करते रहें, ध्यानाभ्यास करते रहें, प्रभु चरण में अनुरक्त रहें, नित्य सत्संग करते रहें, ध्यानाभ्यास करते रहें और जीवन यापन के लिए कुछ न कुछ पवित्र कमाई अवश्य करें। पूज्यपाद महर्षि संतसेवी परमहंस जी महाराज का यह प्रवचन महर्षि मेँहीँ आश्रम कुप्पाघाट भागलपुर में दिनांक एक दस उन्नीस सौ नवासी ईस्वी को साप्ताहिक सत्संग के अवसर पर हुआ था। श्री सदगुरु महाराज की जय।